नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सबीना तामंगदेशमों का आप देखना शुरू कर चुके हैं कच्चा चिठा आज दिली के राउ जिवेन्य कोट ने दिली के मुखे मंतरी अरविंद केजरिवाल को नियाईक हिरासत में जेल भेज दिया 14 फुट लंबा और 8 फुट चौड़ा कमरा 24 घंटे CCTV की निगरानी बैरक के बाहर 4 सुरक्षा कर्मियों की तैनाती ये दिली के सियम अरविंद केजरिवाल का तिहाड जेल वाला नया पता है 15 फुट तक अरविंद केजरिवाल तिहाड जेल में रहेंगे तिहाड जेल के सेल नमबर 2 में रहेंगे अरविंद केजरिवाल अरविंद केजरिवाल के लिए जेल में एक टीवी की भी विवस्था की गई है और इसके पहले ईडी ने कोट में कहा कि केज़िवाल ने शराब घोटाले से जुड़े तत्यों की पूछताच के दौरान आम आदमी पार्टी के दो नेताओं सौरभारदुआज और आतिशी का नाम दिया ये दोनों नेता केज़िवाल के गिरफतार होने के बाद आम आदमी पार्टी के बड़े चहरे के तौर पर उपरे हैं इस पूरे प्रत्रण के बाद आतिशी ने कल यानि की दो एप्रेल को सुभध दस बजे बड़ा परदा फाश करने का एलान किया है दिल्ली के राउज अपेन्यो कोर्ट से तिहार जेल की ओर जाते हैं इस वाहन को बहुत गोर से देख लीजी इस जेल वाहन में कोई सामान्य कह दी नहीं बलकि दिल्ली के सीम अरविंद केजरिवाल बैठे हैं जेल जाने से पहले कोर्ट में जो कुछ हुआ उसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे क्योंकि केजरिवाल जब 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 जेल गए आम आदमी पार्टी के दो ने था आतिशी और सौरब भार्द्वाज नहीं मोर्चा समहला और इन दोनों का नाम केजरिवाल ने पूछताच में लिया है क्या है सौरब भार्द्वाज और आतिशी का शराब भुटाले से कनेक्शन जिसके बारे में केजरिवाल ने बताया कि वो उन्हें नहीं आतिशी और सौरफ भार्दवाज को रिपोर्ट करता था जेल जाते जाते केजरिवाल ने क्या कोई बहुत बड़ी सियासी चाल चली है इन सबकी डीटेल आपको आके दिखाएंगे अभी केजरिवाल की जेल यात्रा की फुल रिपोर्ट कोट में आज जबरदस्त जिरह होये E.D. ने केजरिवाल पर पूश्टाच में और सायोग करने का आरोप लगाया E.D. ने तलील दिखी सवालों के सही जबाब नहीं दे रहे हैं केजरिवाल जाच में सायोग नहीं कर रहे हैं केजरिवाल केजरिवाल ने फोन का पासवट नहीं दिया कोट ने इत्मी नाम से सब सुना और फैसला दिया कि अर्विंद केजरिवाल 15 अप्ट्रैल तक नियाई खिरासत में रहेंगे इस तिहार जेल में पहले से ही शराप घोटाले के आरोपी कैद है जेल में केजरिवाल के रहने का जो इंतजाम किया गया है उसके मुताबि अर्विंद केजरिवाल जेल नंबर 2 में रहेंगे जेल में अर्विंद केजरिवाल के पडोसी हैं उनके ही पूर डिपकी चीफ मिनिस्टर मनीश सिसोदिया जिने जेल नंबर 1 में रखा गया है तिहाड के ही जेल नमबर पांच में है आम आदमी पार्टी के राजे सभासांसर संजय सिंग और इन तीनों के पहले मनी लॉंट्रिंग केस में जेल नमबर साथ में कैद हैं सतेंद्र जैन जबकि शराब होटाले की आरोपी के कविता लेडी जेल नमबर छे में मुझे लग रहा है कि शुपारी जैसी पार्टी इसको वो कहते थे आमाद निपाथी उस पार्टी के सारे नेताओं को जेल भेज करके इन्होंने सिद्ध कर दिया है अगर इनको डर है चुनाव हारने का तो सिर्फ एक ही बक्ति से उसका नाम अर्विंद केजरीवाल है आतिशी और सौरब भारतवाज को रिपोर्ट करते थे महोदे अब मैं यह कहना चाओंगा यह तो समझना बड़ा मुश्किल है कि भई शराब का घोटाला तो था जिसको देखो वही आद यहां मदोश है अब यहां किसने है पी और किसने है पिलाई यह तो समझना बड़ा मुश्किल हो रहा है भाई लगता है सबने मिलबाट कर है पी और पिलाई अर्विंद केजरिवाल की राहें पहले मुश्किल होई अब काटों से भरी देख रही है जेल से दिल्ली की सरकार चलाने की केजरिवाल की मन्शा का क्या होगा ये भी एक बड़ा सबाल है जिस पर पूरे देश की नजरे ठीकी है लेकिन आज मुद्दा ये नहीं है आज मुद्दा है दिल्ली के दो मंत्रियों सौरब भारदवाज और आतिशी का शराब घुटाले में नाम आने का जिस समय एडी के वकील दलील दे रहे थे उस दोरान अर्विंद केजरिवाल कोर्ट में मौजूद थे जब एडी ने अदालत के सामने कहा कि केजरिवाल ने पूछताच में बताया कि वेजय नायर आतिशी और सौरब भारदवाज को रिपोर्ट करते थे तो इस दोरान केजरिवाल चुप रहे ये पहली बार है जब उन्होंने कोर्ट में दो मंत्रियों का नाम लिया जब एडी अदालत को ये बता रहे थी कि वेजय नायर केजरिवाल को नहीं बलकि आतिशी और सौरब भारदवाज को रिपोर्ट करते थे तो वहाँ बैठे केजरिवाल ने इस बात का खंडन तक नहीं किया और वो चुप पिसा दे रहे आतिशी गोवा चुनाव के दोरान गोवा की परभारी रही थी हालाकि ये बात उस वक्त की है जब आतिशी और सौरब भारदवाज दोनों ही मंत्री पत पर नहीं थे अरविंद केजरिवाल इस सवाल का जवाब देने से बचते रहे किया कि क्यों नायर ने सीएम कैम्प कार्याले में काम करने वाले लोगों के बारे में जानकारी नहीं होने का दावा किया था जबकि उसने सीएम के कैम्प कार्याले से काम किया था हाना कि खुद विजय नायर कह चुका है कि वो कैबिनेट मिनिस्टर के आवास में रहकर आपकारी नीती बना रहा था आम आपनी पार्टी ने था जैस्मिन शाह में पलटवार करते हुए एडी पर सवाल उठाते हुए कहा कि जब विजय नायर को हिरासत में लिया गया था तब ही उन्होंने कहा था कि मैं मुख्यमंत्री को रिपोर्ट नहीं करता हूँ सवाल है कि एडी ने डेड़ दो साल बाद उस बयान को क्यों उठाया जो लिखित में उसके पास है विजय नायर की सनलिप्त ता आम आदनी पार्टी के मीडिया प्रभारी के तौर पर उनके कारेकाल से जुड़ी हुई है ये अवदी उससे बिल्कुल मेल खाती है जिस वक्त ये घोटाला हुआ था एडी के आरोप पत्र में विजय नायर पर साथ ग्रूप के साथ बिचौली के तरपर काम करने का आरोप लगाया गया है जिसने कथित तौर पर दिल्ली में शराब की खुद्रा कारोबार में एंट्री के लिए 100 करोड रुपे की रिश्वत केजरिवाल सरकार को दी थी एडी के मुताबिक पूछताच के दोरान आरोपी समीर महिंदु ने अधिकारियों को बताया कि विजय नायर ने उसकी अरविंद केजरिवाल से मुलाकात तेकी थी लेकिन जब बात नहीं बन पाई तो विजय नायर ने FaceTime वीडियो कॉल पर उसकी अरविंद केजरिवाल से बात कराई ED का अरोप है कि इस कॉल में अरविंद केजरिवाल ने समीर महिंदू से कहा था कि विजय नायर उनका लड़का है वो उस पर भरूसा कर सकते हैं और उन्हें विजय के साथ आगे पढ़ना चाहिए विजय नायर कुछ साल तक आम आदमी पार्टी के कम्मुनिकेशन का प्रभारी रहा है वो इंटर्टेन्मेंट जगत का जाना माना नाम है न्यूज एजन्सी के मुताबिक नायर ने इंडी बैलन्स के लिए मैनेजमेंट कमपनी OML शुरू की थी OML यानि Only Much Louder ये एंटर्टेन्मेंट और इवेंट मीडिया कमपनी है विजय नायर इसके CEO और डेरेक्टर भी रह चुके हैं CBI की FIAR के मुताबिक मनीश सिसोधिया के कथित सयोगी अर्जुन पांडे ने शराब कारोबारी समीर महिंदू से 2-4 करोड रुपे लिये थे ये रकम विजय नायर की ओर से ली गई थी विजय नायर अभी जेल में बंद है शराब घोटाले की गुत्थी सुलशने की मजाय और उलस्ती जा रही है धीरे धीरे आम आदमी पार्टी की सरकार के मंत्री और नेता इस घोटाले की जट में आते जा रहे है सौरब भारद्वाज और आतिशी का नाम खुद केजरिवाल ने लिया है तो इसके बड़े सियासी मायने हो सकते है केजरिवाल के इस राश्यो और घाटन के बाद आम आदमी पार्टी वयाख फुट पर है और बीजेपी आक्तामक बलेबासी कर रही है मकसद था लोगसभाज चुनाओं के ठीक पहले अर्विंद केजरिवाल जी को गिरिफ्तार करके इंडिया गडबंदन को तोड़के लोगसभाज चुनाओं में EDCBI के जरिए 400 पार जाने का अपना जो बेसिर पैर का सपना उसे पूरा किया जाए अर्विंद केजरिवाल जी जिस चीज के लिए जानने जाते हैं कि राइनिती में किसी को बरदाश नहीं कर सकते वो केवल अपने आपको ही देखना चाते हैं ऐसा लगता है कि वो चाते हैं कि आतीशी जी और भारदवाज जी भी शराग गुटाले में फसें वो चाते हैं कि ये भी किसी तरीके आरे में आएं ताकि ये मुख्य मंत्री बनने का सपना ना देख पाएं इस बीच केजरिवाल ने तिहार में वक्त काटने के लिए तीन किताबों को अपने बास रखने की अनुमती मागी है केजरिवाल के पास तिहार जेल में पढ़ने के लिए बहुत समय है लेकिन अपने दो और मंत्रियों का शराग गुटाले में नाम सामने आने के बाद आम आद्मी पार्टी के भीतर ही भूचाल मचने की संपून संभावना है हलाकि कानूनी पक्ष ये भी है कि जेल में रहते हुए अरविंद केजरिवाल के लिए कोट से राहत मिलने के अब संभावना ज्यादा रहेगी जो कि एडी की कस्टडी में रहते सरल नहीं था